दोस्तों, यहाँ पे HINDUSTAN UNILEVER का क्वार्टर फोर का रिजल्ट अनाउंस हो चुका है। तो अभी हम लोग देखेंगे कि क्वार्टर फोर में क्या रिजल्ट के नंबर रहे और साथ में हम लोग यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस के थ्रू ये भी जानेंगे कि अगर हम लोगों को HINDUSTAN UNILEVER के स्टॉक को बाई करना है तो किस लेवल पे हम लोगों को बाई करना सही रहेगा, वो चीज हम लोग पूरा डिटेल में टेक्निकल एनालिसिस के थ्रू समझने वाले हैं। चलिए सबसे पहले यहाँ पे क्वार्टर फोर के रिजल्ट के बारे में बात कर लेते हैं कि इनका क्या नंबर रहा दोस्तों क्वार्टर फोर के अंदर। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं HINDUSTAN UNILEVER का नेट प्रॉफिट की बात कर लूं तो नेट प्रॉफिट जो इन्होंने जनरेट किया क्वार्टर फोर 2021 के अंदर आप देख सकते हैं 2190 करोड़ रुपीस का नेट प्रॉफिट यहां पे जनरेट किया। वहीं पे पिछले साल क्वार्टर फोर 2020 की बात कर लूं तो 1512 करोड़ रुपीस के आसपास नेट प्रॉफिट जनरेट करते हुए नजर आई थी HINDUSTAN UNILEVER। काफी बेहतरीन रिजल्ट रहा दोस्तों। वहीं पे नेट इनकम की बात कर लूं तो one thousand two hundred, uh, sorry, one, twelve thousand five hundred forty two crore rupees के आसपास नेट इनकम जनरेट किया क्वार्टर फोर 2021 के अंदर। वहीं पे पिछले साल क्वार्टर फोर 2020 की बात कर लूं तो 9475 करोड़ रुपीस के आसपास इन्होंने नेट इनकम जनरेट किया था। ओवरऑल देखेंगे तो नेट इनकम में भी आप लोगों को इजाफा देखने को मिला और यहां पर आप लोगों को नेट प्रॉफिट भी करते हुए नजर आ रही है ये HINDUSTAN UNILEVER की कंपनी। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर क्या डिविडेंड दे रही है, तो भाई आप लोगों को बता दूं सत्रह रुपए पर शेयर आप लोगों को यहां पे डिविडेंड मिलने वाला है, जो कि यहां पे 22 मई को यहां पे इनको एक अप्रूवल चाहिए, वो अप्रूवल मिलते ही आप लोगों को सत्रह रुपए पर शेयर का डिविडेंड यहां पे देखने को मिल जाएगा HINDUSTAN UNILEVER के अंदर। तो चलो अभी टेक्निकल एनालिसिस के थ्रू समझ लेते हैं भाई कि हम लोगों को किस लेवल पे इसको बाई करके चलना चाहिए। उसके लिए मैं आप लोगों को डेली चार्ट पे लेके आना चाहूंगा और अब आप लोगों को यहां पे क्लियर कट समझाना चाहूंगा कि देखो HINDUSTAN UNILEVER के स्टॉक में हो क्या रहा है। अभी देखो बात कर लूं दोस्तों यहां पर 18 जुलाई 2018 की, 18 जुलाई 2018 18 को ये स्टॉक था 1784 रुपीस के आसपास और वहीं पर इसने क्या फेस किया, रेजिस्टेंस फेस किया, वापस से सेम उसी ट्रेंड लाइन के आसपास गया और वापस से क्या हुआ, रेजिस्टेंस फेस किया। रेजिस्टेंस फेस करने के बाद आप लोगों को गिरावट देखने को मिली, फिर वापस आया उसी लेवल के आसपास, क्या हुआ, रेजिस्टेंस फेस किया, रेजिस्टेंस फेस करने के बाद वापस से आप लोगों को गिरावट देखने को मिली, फिर वापस उसी लेवल पे आया, अगेन रेजिस्टेंस फेस किया, रेजिस्टेंस फेस करने के बाद क्या हुआ, गिरावट देखने को मिली, फिर थोड़े दिन बाद उसी लेवल पे आया, रेजिस्टेंस फेस किया, रेजिस्टेंस फेस करने के बाद गिरावट देखने को मिली, ऊपर आया, ब्रेकआउट किया, ब्रेकआउट करने के बाद दोस्तों यहां पे सस्टेन नहीं कर पाया, तुरंत के तुरंत आप लोगों को स्टॉक में गिरावट देखने को मिल गई। उसके बाद सेम उसी लेवल पे आया, वापस से रेजिस्टेंस फेस किया, रेजिस्टेंस फेस करने के बाद गिरावट देखने को मिली। अभी नीचे देखो मल्टीपल टाइम इसी के अंदर आप लोगों को सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है ये स्टॉक, यहां से सपोर्ट लेता ऊपर जाके रेजिस्टेंस फेस करता। आप देखो मल्टीपल टाइम आप लोगों को इसी ट्रेंड लाइन के आसपास आप लोगों को सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। मल्टीपल टाइम आप लोगों को HINDUSTAN UNILEVER यहां पे सपोर्ट ले रहा है और इसी दोनों के अंदर बाउंड होके दोस्तों स्टॉक धीरे धीरे करके लॉन्ग टर्म में यहां पे ऊपर की तरफ भागता हुआ नजर आ रहा है HINDUSTAN UNILEVER का। तो अभी आप लोगों को खुद पता है दोस्तों, डेली कैंडल ओपन है, यहां से क्या हो सकता है, या तो स्टॉक ये नीचे आएगा, ठीक है, या तो ये स्टॉक ऊपर जाएगा, ठीक है भाई, ठीक है, ये तो कोई भी बोल सकता है यहां से ऊपर जाएगा, यहां से नीचे जाएगा। लेकिन क्या हम लोग यहां पे बाई करेंगे? नहीं, हम लोग यहां पे बाई नहीं करेंगे। या तो ये ऊपर जाए और इस ट्रेंड लाइन को, ये जो ट्रेंड लाइन है मल्टीपल टाइम यहां पे रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, इस ट्रेंड लाइन को क्या कर दे, ब्रेकआउट कर दे। अगर ब्रेकआउट करता है HINDUSTAN UNILEVER तो हम लोग यहां पे क्या कर लेंगे, बाई करके चलेंगे और एक ऊपर की तरफ 10-15% का टारगेट हम लोग इजिली HINDUSTAN UNILEVER में शॉर्ट टर्म के लिए अचीव कर लेंगे। या फिर अगर मान लो ऊपर नहीं जाता, नीचे आता है, इस ट्रेंड लाइन के आसपास आता है, तो हम लोग क्या करेंगे, यहीं पर बाई कर लेंगे। अगर यहां पर बाई करेंगे तो हम लोग कहां तक वेट करेंगे कि भाई ये इस ट्रेंड लाइन के ऊपर तक टच करने जरूर आएगा, तो हम लोग यहां पे अपने प्रॉफिट बुक कर लेंगे। तो दोस्तों अब इस चार्ट का स्क्रीनशॉट मैं आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा, जिसका लिंक मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। समझदार लोग मेरे इशारा को ही समझ गए होंगे और बाकी लोग तो भाई बोलते रह जाएंगे कि भाई टारगेट बताओ, ये बताओ, नंबर बताओ, फलाना बताओ, ढिमकाना बताओ। बाकी मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। अब हम आपसे अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।